कहावत है ना, अंगूर खट्टे। जब आदमी को एक तरह का हसद है, लोग कहीं ना कहीं सोचते हैं कहीं मुसलमानों को मिल ना जाए जन्नत में बहत्तर हो रहे तो उनको चिढ़ है, हसद है। जैसे कुरान ने मिला कि ये लोग दीगर मज़ाहिब वाले कुछ हसद करते हैं, इसलिए इस्लाम पर कीचड़ उठाते हैं। तो कुछ लोगों का मामला ये है कि वो अंदर अंदर से उसको बुरा नहीं समझते, वो हसद की बुनियाद पर, चिढ़ जिद की बुनियाद पर उसको गलत कहते हैं। हालांकि इसी दुनिया में इनको मौका मिल जाए तो बहत्तर नहीं सौ पाल के रखेंगे। आप बादशाहों की हिस्ट्री पढ़ के देख लीजिए, बादशाहों को मौका मिले तो कितने लोग उनके पास होती थी, कितनी खवातीन होती थी, कितनी औरतें को रखते थे, बहत्तर रखते थे, उनकी तो कोई गिनती नहीं होती थी। तो आप देखिए इस दुनिया में एक आदमी को मौका मिलता है तो कितनी औरतों को अपने साथ में रखता है। बल्कि आज तो बादशाहों का दौर नहीं, लेकिन नाजायज तरीके से कितने कितने रास्ते निकाल के रखे आप, कितने लोगों से आप ताल्लुकात करो। तो ये तो खुद आदमी की ये ख्वाहिश है। अब इसको कहते हैं अंगूर खट्टे हैं। अगर अल्लाह ताला कहता है जायज तरीके से तुमको आ, आ, मरने के बाद मिलेगा, तो आप कहते हो कि उस पर एतराज करते हो।
कुरान और हदीस में जो हूर मिलने का जिक्र है वो किसके लिए है? वो नेक लोगों के लिए है, जो नेकी करेंगे, ईमान के साथ अमल करेंगे, अच्छे काम करेंगे, जन्नत जाएंगे, ऐसे लोगों को हूर मिलने की बात है कि ये जो आखिरत का घर है यानी जन्नत, हमने उन लोगों के लिए बनाया है जो जमीन में बड़प्पन नहीं चाहते, ना जमीन में फसाद चाहते। आतंकवाद क्या है? फसाद। जो फसाद आतंकवाद चाहते हैं उनके लिए जन्नत है ही नहीं, हूर मिलना दूर की बात, उनके लिए जन्नत ही नहीं है। जो एक नॉन मुस्लिम को का कत्ल करता है, जो मुस्लिम कंट्री में रहता है, यानी कि ये दो के अंदर नॉन मुस्लिम्स की बात हो रही है, मैं एक मिसाल के तौर पर आपके सामने पेश कर रहा हूं। तो क्या दिया हुआ है? लम यरा राइहतल जन्ना, उसे जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी, और जन्नत की खुशबू तो इस इस फासले से मिलती है। तो यहां पर वो बलून की में से हवा निकल जाती है। कौन सा बलून? जो प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जो आतंकवादी को हूर मिलेगी, आतंकवादी को 72 हूर मिलेगी, आतंकवादी को जन्नत ही नहीं मिलेगी, जन्नत की खुशबू ही नहीं मिलेगी। जन्नत का घर उन लोगों के लिए है ही नहीं जो जमीन में फसाद फैलाते हैं, फसाद फैलाने वालों के लिए ना, आतंकवादियों के लिए नहीं है। जन्नत का घर किसके लिए? नेक लोगों के लिए।